तो आज का नेक्स्ट मैच जो हम चैनल में वीडियो के थ्रू कवर करने वाले हैं वो रहेगा रशियन प्रीमियर लीग का match Rostov versus Zenit Saint Petersburg के बीच। इस मुकाबले का करते हैं डिटेल एनालिसिस। तो रशियन लीग का ये स्टार्टिंग फेज चल रहा है और Rostov vs Zenit ये मैच रोस्तोव के होम ग्राउंड में रात में टेन थर्टी पी एम पे खेला जाएगा। अब मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ कि जो जेनित है दोस्तों, ये रशियन प्रीमियर लीग की द बेस्ट साइड है और ये जेनित साइड लास्ट कई सीजन से रशियन प्रीमियर लीग का जो टाइटल है वो जीतती आ रही है। रोस्तोव एक एवरेज एवरेज साइड है। अगर मैं आपको लास्ट सीजन की स्टैंडिंग दिखाऊं, जेनित ने फिर से नंबर वन पोजीशन में फिनिश किया था। हाईएस्ट गोल उन्हीं के थे लीग में 76 और 26 गोल उन्होंने कंसीड किए थे। रोस्तोव ने प्रॉपर मिड टेबल नाइन्थ फिनिश किया था, डिसेंट 37 गोल मारे थे, 35 गोल कंसीड किए थे। तो क्वालिटी वाइज जेनित बहुत ऊपर है एज कंपेयर टू रोस्तोव और इस मैच में भी क्लियर कट जो जेनित है वो फेवरेट होने वाली है। हालांकि जेनित का अवे मैच जरूर है, लेकिन जो जेनित है ये हमेशा ही टॉप क्वालिटी प्लेयर्स अपनी टीम में साइन करती है हर सीजन में और इनकी स्ट्रॉन्ग जो है बहुत ज़्यादा सॉलिड रहती है। तो इस मैच में क्लियर कट फेवरेट जेनित होने वाली है। अभी जो इन दोनों टीम्स ने एक एक लीग मैच खेला है और वो लीग मैच देखिए, डीनामो से रोस्तोव हार गई अपना पहला ही मैच और इसके अलावा जेनित अपना पहला मैच तीन एक से खिमकी से आसानी से जीत गई। उससे पहले इस नए सीजन में जेनित ने एक सुपर कप का मैच भी खेला, कप मैच फाइनल था वो, और उसमें भी उन्होंने अच्छी लोकोमोटिव साइड को तीन दो से हरा दिया। तो जेनित ने अपने लास्ट दोनों मैचेस में तीन तीन गोल स्कोर किया। वहीं जो रोस्तोव है अपना पहला ही मैच हार के यहाँ पे हारी है। तो क्लियर कट फेवरेट जेनित है, उनके फेवर में हम टीम यहाँ पे बनाएंगे स्मॉल लीग में। तो फिलहाल के लिए प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल एसएल टीम ऑलमोस्ट सभी फुटबॉल मैचेस हम कवर करते हैं Telegram Channel में। Telegram का लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए, नहीं तो आप जो है Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। टू पॉइंट सेवन के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। नया सीजन ये स्टार्ट हो रहा है दोस्तों, प्रीमियर लीग, ला लीगा, बड़ी लीग्स रिज्यूम जल्दी होने वाली है। तो सभी बड़े मैचेस जो भी फुटबॉल मैचेस हो रहे हैं Telegram में ही मैं कवर करता हूँ, तो ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, नहीं तो पिन comment है, वहाँ से भी आप जुड़ के ज्वाइन कर सकते हैं। प्रोबेबल लाइनअप पे आते हैं, जेनिट क्लियर कट फेवरेट है, तो स्मॉल लीग में हम इनके मैक्सिमम सात प्लेयर्स पिक करेंगे और जो वीक अपोनेंट है रोस्टोव उनके पिक करेंगे सिर्फ चार प्लेयर्स। तो केरजाकोव इनके गोलकीपर होने वाले हैं। अब जेनित के जो चार डिफेंडर है, करवाया है, लॉवरिन है, राकिट्सकी है और सेंतोस है। फिलहाल के लिए क्लीन शीट का बहुत हाई मुझे चांस लग रहा है, बहुत टॉप क्वालिटी साइड है जेनित। हालांकि लास्ट टाइम उन्होंने गोल कंसीड कर दिया था खीमकी जैसे वीक टीम के अगेंस्ट, तो गोल कंसीड कर सकते हैं। फिर भी क्या है ना, हम जेनित मैक्सिमम डिफेंडर लेके ही चलेंगे, क्योंकि जेनित बहुत ज़्यादा पोजीशन वगैरह डोमिनेट करेगी तो इनके डिफेंडर्स बहुत पासिंग देंगे और क्लीन शीट का चांस तो है ही। फिलहाल के लिए मैं चारों डिफेंडर रिकमेंड करूँगा। इन केस किसी एक को ड्रॉप करना है, मे बी मैं इनके फुल बैक्स तो ड्रॉप करने का रिस्क नहीं लूँगा, दोनों ही बहुत अटैकिंग है, दोनों ही गोल असिस्ट दोनों करते हैं। अगर मैं आपको स्टेट दिखा दूँ, इनके लेफ्ट बैक डगलस सेंटोस ने लास्ट सीजन तीन गोल और सात असिस्ट किए थे, करवायब के भी तीन गोल तीन असिस्ट थे। Dejan Lovren former Liverpool player है, हेडर ऑफ द बॉल इनका बहुत अच्छा है और राकिट्सकी का भी सेम वही है। तो फिलहाल के लिए मे भी इनके सेंटर बैक में किसी एक को आप ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हैं अगर आप एक एक्स्ट्रा अटैकर ले जाकर एक डिफेंडर सेक्रीफाइस कर रहे हैं। मैं तो फिलहाल के लिए चारों डिफेंडर ही पिक करने वाला हूँ, मैं ज़्यादा रिस्क नहीं लूँगा। अभी के लिए मिडफील्ड सेक्शन में देखिए वेंडल और कुजवायब खेलेंगे सेंट्रल मिडफील्ड में। वेंडल वेंडल को मे भी आप इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि इनसे अच्छे ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है। अब ऐसा है ना दोस्तों, जेनिट के पास ग्यारह के ग्यारह प्लेयर ऐसे हैं जो गोल असिस्ट सब कर सकते हैं, लेकिन अब हम सात ही प्लेयर पिक पर कर पाएंगे तो कुछ ना कुछ प्लेयर हमें ड्रॉप श्योरली करने होंगे। इस वजह से मैं कह रहा हूँ अभी के लिए वेंडल ड्रॉप करते हैं। हालांकि वेंडल भी केपेबल है गोल असिस्ट करने में और अच्छे पॉइंट्स देने में, लेकिन कुजायब एक ऐसा प्लेयर है जो आपको ऑफेंसिव डिफेंसिव दोनों जगह के पॉइंट देता है और हर मैच में लगभग बीस से पच्चीस सेव पॉइंट देता ही देता है। तो कुजायब में भी आप श्योरली कंसीडर कर सकते हैं। अब मोस्टोवोई के बारे में बताता हूँ। मोस्टोवोई ने लास्ट सीजन जो है छः गोल और दो असिस्ट किए थे, प्लेयर गोल असिस्ट करने में केपेबल है, लेकिन मोस्टोवोई क्या है ना सिक्सटी सिक्सटी फाइव मिनट तक कुछ नहीं कर पाया तो ये जल्दी सब्सिट्यूट हो जाता है। अभी के लिए इनको भी इग्नोर करूंगा क्योंकि इनसे भी अच्छे ऑप्शन हमारे पास हैं, क्योंकि अभी के लिए देखिए चार डिफेंडर में ले जा रहा हूँ तो तीन ही ऑप्शन बच रहे हैं। तो फिलहाल के लिए इरोकिन को मैं श्योरली पिक करूंगा। उसका रीजन ये है, दो बैक टू बैक मैचेस में ये बंदे के गोल है, एक जो सुपर लीग वाला मैच मैंने दिखाया आपको सुपर कप वाला, और दूसरा जो लास्ट टाइम आया था, इन दोनों ही मैच में जो इरोकिन है इनने गोल मारा है। इन फॉर्म है, पिछले सीजन सात गोल तीन असिस्ट थे, तो इन फॉर्म प्लेयर को मैं श्योरली ट्रस्ट करता हूँ। अभी के लिए मैं इरोकिन के साथ जाऊँगा, थोड़ा सा अलग जाना है, इरोकिन हटा के आप मे बी कुजायब के साथ जा सकते हैं या आप रिस्क टेकर है, आप मोस्टोवोई पे भी पॉइंट ले सकते हैं। अब इनके जो टॉप टू प्लेयर्स हैं वो है सारदार एजमोन और आर्टेम जुबा। जुबा तो आपको भी याद होगा यूरोज में भी जो रशियन नेशनल टीम थे उनके मेन स्ट्राइकर थे। यहाँ भी देखिए पिछले सीजन के स्टेट बीस गोल छः असिस्ट जुबा के, उन्नीस गोल दो असिस्ट अजमोन के, तो दोनों टॉप क्वालिटी प्लेयर है और इनसे अच्छा कैप्टन वाइस कैप्टनसी ऑप्शन आपके लिए कोई नहीं होगा। तो श्योरली जुबा अजमोन इन दोनों को मैं हंड्रेड परसेंट पिक करूंगा और ये मेरे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के बेस्ट ऑप्शन होंगे। अब एक चीज़ कहना चाहूँगा, पेनल्टी का कोई इशू नहीं है। वैसे सीनियर प्लेयर जुबा है तो हाई चांसेस है जुबा पेनल्टी लेंगे, कभी कभी अजमोन भी पेनल्टी लेते हैं, तो इस वजह से कहना चाहूँगा ये दोनों टॉप टू पिक है। आप इसमें क्लियरली आपका कॉल है, आपको किसको कैप्टन किसको वाइस कैप्टन करना है। एक चीज़ कहता हूँ, एजमोन विदाउट गोल असिस्ट ज़्यादा पॉइंट दे सकते हैं एज कंपेयर टू जुबा, क्योंकि जुबा जो है एक प्रॉपर नंबर नाइन प्लेयर है, इनको क्वालिटी सर्विस मिलेगी, अच्छी फिनिश करते हैं। अजमोन क्रिएटिविटी भी अच्छी दिखाते हैं। हालांकि अजमोन के पीछे बड़े बड़े क्लब्स भी पड़े हैं, ए एस रोमा जैसा क्लब इनके पीछे है, तो मे भी हो सकता है इनका लास्ट कुछ मैचेस चल रहे हो जेनिट में, नेक्स्ट सीजन ही किसी सॉरी इसी सीजन में किसी नेक्स्ट मंथ तक किसी बड़े क्लब में दिखाई दे, तो इतना बड़ा प्लेयर है अजमोन भी। तो अभी के लिए जुबा अजमोन जी किसी को भी आप कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं, पूरा लक पे डिपेंड करने वाला है, ये इस टीम के बेस्ट प्लेयर हैं। तो फिलहाल के लिए ये जेनिट की ओवरऑल प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी प्लेयर्स सभी सिनेरियोज मैंने एक्सप्लेन कर दिए। और ये है इनके लास्ट सीजन के स्टेट, ये स्टेट देख के आपको टीम क्रिएट करने में काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल एसएल टीम आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में और सभी फुटबॉल मैचेस में यहीं कवर करता हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, नहीं तो आप जो है Telegram में at the rate fantasy sports spy search मार के भी ज्वाइन कर सकते हैं। टू पॉइंट सेवन के से ज़्यादा सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। रोस्तोव की बात करते हैं, जिनके हम सिर्फ चार प्लेयर लेंगे, तो इनके गोलकीपर पेशजाकोव इंपॉर्टेंट होंगे। अभी के लिए मैं इनके साथ जाऊंगा। इनके डिफेंस में मैं किसी को ट्रस्ट नहीं करता, मैं अपोनेंट हैवी डिफेंस लेके चलूंगा, तो फिलहाल के लिए इनका कोई डिफेंडर नहीं ले आ रहा हूँ। फिर भी आप मिनिमम इनके एक डिफेंडर का हमारे पास स्पॉट बचेगा अगर मैं अपोनेंट से चार डिफेंडर ले जाता हूँ, यानी कि जेनित के चार डिफेंडर ले जाता हूँ, तो मैं भी आप इनके फुल बैक टेरेंटियव या कालिनिन में किसी एक को ट्रस्ट कर सकते हैं। ओसी पेंको भी ठीक ठाक है फिलहाल के लिए। अभी के लिए मैं किसी भी डिफेंडर पर ट्रस्ट नहीं करता, फिर भी आप चाहे टेरेंटियव कालिनिन में किसी एक के साथ जा सकते हैं। अब इनके जो डिफेंसिव मिडफील्डर है ग्लेबोव, ये बहुत अच्छे प्लेयर है, इनका सिलेक्शन भी आपको हाई दिखेगा, बहुत टैकलिंग इंटरसेप्शन के इस मैच में पॉइंट दे सकते हैं और इनके पास क्रिएटिविटी भी अच्छी है। तो ये पिछले सीजन एक गोल तीन असिस्ट भी कर चुके हैं, तो अभी के लिए ग्लेबोव मैं श्योरली पिक करूंगा इनके गोलकीपर के साथ। अब जो लास्ट सीजन का इनका टॉप स्कोरर रहा था वो था पोलोज विद सेवन गोल्स एंड तीन असिस्ट, और हाई चांसेस है पेनाल्टी में भी होंगे, क्योंकि last season most of the time इनकी पेनाल्टी यही बंदा ले रहा था। तो अभी के लिए ऐसे प्लेयर को भी मैं ड्रॉप नहीं करूंगा, सिलेक्शन भी इनका अच्छा है, तो पोलोव को भी मैं श्योरली पिक करूंगा। अब हासीमोटो और मामाइव खेलेंगे सेंट्रल मिडफील्ड में। हासीमोटो इनके लास्ट सीजन के सेकंड टॉप स्कोरर थे विद छः गोल एंड वन असिस्ट, और ये डिफेंसिव पॉइंट भी देते हैं, ऑफेंसिव डिफेंसिव दोनों जगह से पॉइंट देंगे, तो हाशीमोटो मेरे होंगे फोर्थ प्लेयर। मामाइव एक डिफेंसिव माइंडेड प्लेयर है, tackling interception point of view से आप अपनी टीम में पिक कर सकते हैं, हो सकता है थोड़े बहुत पॉइंट दे दे, तो ठीक ठाक ऑप्शन होंगे, ऐसे कोई ख़राब ऑप्शन नहीं है। अब ये जो बायरामियान है ये दोस्तों एक हिट एंड मिस स्कोरर है, तीन गोल एक असिस्ट किया था, लेकिन पैचेस में परफॉर्म करते हैं, इग्नोर करूंगा स्मॉल लीग में। और same goes with Komlichenko, last season किसी दूसरे क्लब में थे, ठीक ठाक गोल मारे थे, लेकिन यहाँ पे मैं एज्यूम कर रहा हूँ जेनित की क्लीन शीट आएगी, तो फिलहाल के लिए मैं फॉरवर्ड पिक नहीं कर रहा हूँ। दूसरी बात यह है, फॉरवर्ड सेक्शन में पहले से ही पोलोज है मेरे पास और अजमोन और जुबा है, तो फिलहाल के लिए इनके लिए स्पॉट भी नहीं बच रहा। अभी के लिए कोबलिचेंको इग्नोर करूंगा, बायराम याम इग्नोर मैं करने वाला हूँ। तो ओवरऑल ये रोस्तोव की प्रोबेबल इलेवन है। यहाँ से भी मैंने आपको सभी सिनेरियो सभी प्लेयर्स के बारे में एक्सप्लेन कर दिया और ये इनके लास्ट सीजन के स्टेट है। अभी जो मेरी प्रिडिक्शन है, पहली प्रिडिक्शन है two zero Zenit victory with clean sheet, दूसरी है थ्री वन, मे बी एक गोल रोस्तोव स्कोर कर दे, लेकिन मुझे लग रहा है जेनित ईजिली ये मैच निकाल लेगी। तो फिलहाल जो मैंने डेमो रफ टीम बनाई है, गोलकीपर मैंने रोस्तोव के लिए, जेनित की मैं पूरी क्लीन शीट के साथ गया हूँ, तो उनके मैंने चारों डिफेंडर पिक कर लिए और जेनित के दो मेन फॉरवर्ड जूबा अजमोन और इनके मिडफील्डर एरोखिन मैंने पिक किए। अभी के लिए पोलोज के साथ में क्या हो, जो मोस्ट प्रोबेबली रोस्तोव के पेनाल्टी टेकर होंगे, ग्लेबोव इनके डिफेंसिव मिडफील्डर जो हमें अच्छे पॉइंट दे सकते हैं, और हासीमोटो जो ऑफेंसिव डिफेंसिव दोनों जगह से पॉइंट देने में केपेबल है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में जूबा अजमोन में आपको पूरी आपकी चॉइस है, आप किसके साथ जाते हैं। अब मेरा जो भी कैप्टन वाइस कैप्टन होगा इस टीम में जो भी चेंजेस वगैरह होंगे वो आपको Telegram में पता चल जाएंगे। तो ये डेमो रफ टीम थी फाइनल स्मॉल लीग टीम के लिए और सभी फुटबॉल मैचेस के लिए। इसके बाद जो ब्राजीलियन सीरी ए का मैच है वो मैच भी कवर करूंगा यहीं Telegram Channel में, लिंक है डिस्क्रिप्शन में, जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिए।